दम्मपद 4949 नमबर तुफ्तल बग्गु इसकी जो कथा है जो कहानी है जो स्टोरी है तो बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टिंग और प्रेणा दायक है एक संखर नाम का शहर था उसमें कोसिये नाम का महा धनवान मगर महा कंजूस महा का मतलब वो प्रानी भासा में बड़ा होता है महा धनवान उसके पास धनवी बहुता और कंजूस ही बहुता वो किसी को धन नहीं देता था तो वो अपने परिवार के साथ एक बार उसका मन हुआ कि मालपुय बनाए मालपुय उस समय बहुत बढ़िया मिठाई मानी चाती थी तो उसने सोचा कि अगर मैं घर में नीचे बैठके बनाऊगा तो कोई ना कोई आ जाएगा उसको देने पड़ेंगे इसलिए उसने अपनी घर की छट के उपर मालपुय बनाए उधर वो मालपुय बना रहा था और इधर जो महा मोगल लैन है भिक्कू और थेर वो अपनी चारिकापर यानि कि जो भिक्ता के लिए निकलते हैं भिक्ता का मतलब है भिर्मन करते हुए सिक्षा देना और बदले में खाना लेना उस चारिकाप के लिए उस नियमित जो उनका कार्य था उसके लिए वो निकले हुए थे जो नियम है भिक्कु संके और विने के एक चारी का करने के उसी के नियम पे तहत में वो उसके द्वार पे जाके खड़े हो गए और महा जाके खड़े रहे कि वो देखेगा तो आके भिक्ता देगा और फिर वो उसको धंब दान देंगे धंब दान देने का जो नियम था वो महा कंजूस जानता था उसने सोचा कि ये जो भिक्व आया है इससे मैं धंब सीख लेता हूँ धंब देखता हूँ ये देगा या नहीं देगा और इसको कुछ दूंगा नहीं ऐसा मन में जानते हुए उसने महा मोगल लैन से धंब के लिए कहा महा मोगल लैन जो धंब है उसमें सबसे ज़्यादा पारंगत बुद्ध के बात में बताए जाते हैं वो उसकी मन और सिती समझते हुए और अपने धंब का नियम का पारंगत करते हुए क्योंकि धम ये कहता है बिने ये कहता है कि आपको बदले में चाहे कुछ मिले या ना मिले मगर आपको सिख्षा देनी है सिख्षा देनी है उसको सिख्षित करना है सिख्ष बनाना है तो उन्होंने उसको वहाँ धम दान देना सुरू किया बड़े समय से इसने बताया और इसकी भूख का टाइम है इसकी भिक्टा का टाइम है मगर इसने भिक्टा मेरे से कहा नहीं, मांगी नहीं उसका हिर्दय, उसका देल, उसका मन, उसका चित उसका माइंड थोड़ा सा परिवर्दित हुआ उसे और ज़्यादा जग्यासा हुई धम के बारे में कि ये कैसा धम है जिसमें धम धर जो आया और उसने मुझे धम दिया बद्दे में कुछ लिया भी नहीं और जग्यासा हेतू उसने क्या किया कि उनको मालपुय दिये और भिक्को संग में और बालपुई देने की इक्षा से वो उनके साथ चल दिया सारे भिक्को संग को उसने महा मालपुई दिये धम्म का असर ऐसा हुआ कि वो फिर धम्मिक बन गया धम्म में सीख गया उसका जो कंजूसपन था वो चला गया उसकी जो ये कुरिती थी जो बुराय थी वो निकल गई तब भिक्को संग में ये चर्चा हुई कि आखे इतना कंजूस महा धनवान व्यक्ती धम्म से कैसे इतनी जादी बदल गया महा मुगल्यान ने ऐसा क्या किया भगवान बुद्ध ने इस चर्चा में महा मुगल्यान के समझाने की धम के विने की नियम पे चलने की और भिक्को के जो नियम होते हैं उनका सही तरह से अनुपालन करने की बड़ी प्रशन चाह की और तब ये गाथा उन्होंने वहां की जो गाथा नमबर 49 है इस प्रेकार से है यथापी धमरो पुक्फंग वन गंध महेट ठयंग पलेती रस मादाय एवंग गामे मुनी चरे ये बहुत साधार और बहुत इस्पष्ट और बहुत बड़ा कहानी और छोटी सी है जो गाथा है यथापी धमरो पुक्फंग यथापी का मतलब है जिस प्रेकार यानि जैसे भमरो का मतलब है आप राहिस्थान में गाना सुनते होंगे भमरो भमरो करके आता है भम्रो वही पाली का सब्ध है जो राइस्थान के भम्रो गाने में आता है भम्रो का मतलब है भौरा या भमर भम्रो का मतलब होगे जैसे बुद्धो को बोलते हैं एक बुद्धा है ऐसी भम्रो का मतलब एक भमर या भौरा तो फंग माने फूल को वर्ण गंद महेट ठयन वर्ण माने जो होता है वो रंग होता है मैंने पहले भी आपको बताया है कि वर्ण जब हम किसी का कहते हैं कि तेरा क्या वर्ण है इसको संस्क्राइज भासा में वर्ण बोलते हैं वर्ण का मतलब यहाँ पाली के अंदर पुरानी भासा में रंग होता है वर्ण जो आता है जैसे आपका वर्ण क्या है वर्ण का मतलब है कि आपका रंग कैसा है गेहुआ रंग है या सफीद है या काला है सोने जैसा है या हिरन जैसा है हिरन का मतलब सुवन है भारत के अधिकता लोक सुवन रंग के होते تھے गेहुझ जैसे और हिरन जैसे उनको सुवन बोला करते थे सवन नहीं सुवन वन बागे बना तो सु लग गया आदम तो सु वन हो गया और जिनका रंग नहीं होता उनको ऐ वन बोलते हैं महे ठेंग, महे ठेंग का जो मतलब है, इसका मतलब है ए ठेंग, ए ठेंग का मतलब है ए माने नहीं और ठेंग माने कश्ट पहुँचाना, यानि कि ठेस लगती है जैसे आज की समय तो उसको ठेस बोलते हैं कि ठेस लग गई आपको कहा ठेस लगी उस समय ठेया बोला जाता था ठेया इसको हेटना भी बोलते थे तो हेटना या ठेना यानि ठेस लग गई तो हेटना का ठेसना हो गया ठेस बन गई तो ए हेटरिया या ए हेटना या ए हेट यंग यानि कि उसका जो वन है उसका जो रंग है फूल का उसकी जो गंध है वो बिना कष्ट पहुँचाए भवरा ले जाता है जैसे पलेती रस मादाए पलेती माने चला जाता है ले जाता है वॉक करता है रस मादाय, रस मादाय का मतलब है रस आदाय, आदाय का मतलब होता है लेता है, पीता है या रखता है और रस का मतलब जो उसका रस है, जो मधु है वो लेता है एवंग गामे मुनी चरे, एवंग माने वैसे ही इसी प्रकार एवंग गामे मुनी चरे ऐसे ही इसी प्रिकार गामे का मतलब गामे मुनी माने जो भिक्कु है चरे माने चरे प्रिक्रिय करे और वो उसको करना चाहिए सिंपल सी अगर हंदी भासा में हम साधान सब्दों में कहें तो जिस प्रिकार भौरा होता है और वो फूल के रसको और गंद को ले लेता है और उसके कोई भी फूल को हानी नहीं पहुंचाता फूल वैसे का वैसे लेता है और उसके मधू को रसको पी कर वहाँ से चला जाता है ऐसे ही भिक्कू को जब वो चरिया में जाए जब वो भिक्ता टन में जाए जब वो गाओं केंदा जाए या कहीं जाए और भिक्ता ले तो जिससे भिक्ता ले उसके मन को बिलकुल भी हानी ना पहुँचाए उसके मन को बिलकुल भी दुख ना पहुँचाए ले समात्र भी दुख ना दे अगर कहीं किसी को दुख होता है तो वहां से भिक्ता ना ले ऐसा काम ना करें ये इसलिए जरूरी है क्योंकि ये जो महा कंजूस व्यक्ति था महा कंजूस व्यक्ति को महा मुगला ने समझ लिया कि अगर मैं इससे भिक्ता लूँगा इससे भोजन लूँगा या भोजन मागूँगा तो ये कश्ट में आ जाएगा क्योंकि इसका मन दुखेगा इसलिए उन्होंने वहाँ उसको आगर नहीं किया मगर वो समझ गए कि ये मुझे धम सीखना चाहता है और देना कुछ नहीं चाहता है तो इसको देना चाहिए इसके मन को ठेश नहीं लगनी चाहिए क्योंकि अगर मैं इसको धम नहीं दूँगा तब भी इसके मन को ठेश लगेगी कि देखो कैसा मुनी है अगर भिकता नहीं दी इसने मैंने अगर इसको भुक्ता नहीं दी तो इसने मुझे धंब नहीं दिया इसलिए महा मोगलेन ने जो नियम है धंब के उनका पालन करते हुए उसको बिना ठेस पहुचाए वहाँ धंब दिया और धंब देने का लाव ये हुआ कि वो धंब में जिग्यासा उसको ही उत्पन होई कि ये कैसा अन्मोल धंब है कि जहां भिक को इतनी शांती से आते हैं और बिना कुछ लिए भी धंब का ग्यान दे के जाते हैं ये इसका सार है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धंब की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने Facebook पे, अपने page पे, अपने Twitter पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या पर्मिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूझी आपकी है धन्यवाद संगं सरनं गच्छामू संगं सरनं गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामू दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामू दूतियाम पी धम्मं मरसिनु गच्चाम। दूतियाम पी धम्मं सर्णं गच्चाम। तर्थियों पी सर्णों सर्णों गच्छान। दोखियं पी सर्णों सर्णों गच्छान। तर्थियों पी बुद्धों सर्णों गच्छान। तर्थियं पी बुद्धं सर्णों गच्छान। ततियं पी धम्मं मर्सर्णु गच्छामू ततियं पी घम्मं सर्णं गच्छामू ततियं पी संगं सर्णं गच्छामू ततियं पी संदं सर्णं गच्छामू साथू, साथू, साथू